कहते हैं कि पढ़ाई एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। जी हाँ, तो इसी के समक्ष हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक ऐसा वीडियो कि आप अपनी पढ़ाई भी करेंगे और सरकार आपको उस पढ़ाई के करने के लिए छत्तीस हज़ार रुपये प्रति माह भी देगी। लेकिन कब और कैसे, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो जैसा कि आपने एक नाम सुना होगा ugc net और jrf, तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये पेपर कौन दे सकता है कौन नहीं। तो अगर मैं बीएड और डीएलएड वालों की बात करूं तो जी हाँ, आप लोग भी दे सकते हैं इस एग्ज़ाम को, और इसके अलावा जिन बच्चों ने अपना पोस्ट ग्रेजुएशन किया है वो भी दे सकते हैं अपना एग्ज़ाम। जी हाँ, तो अगर आप अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में बिल्कुल अभी एडमिशन भी लिए हैं, आप अपने फर्स्ट सेमेस्टर या अपने फर्स्ट ईयर में हैं, तो भी आप एलिजिबल हैं अपने इस net jrf के एग्ज़ाम को देने के लिए। net jrf के एग्ज़ाम को दे करके ही आप अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में जो आपने सब्जेक्ट लिया है उससे आप पीएचडी कर सकते हैं। बीएड और डीएलएड वालों के साथ ये ऑप्शन खुलता है यदि वो कोई दो काम कर ले। पहला, यदि वो एमएड कर लें, या एमएड अगर उन्हें कुछ बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल यानी कि बहुत ज़्यादा वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि एमएड करने के लिए लाख डेढ़ लाख रुपए आपके पास होना चाहिए, तो उसका एक सब्सटीट्यूट ऑप्शन होता है एमए इन एजुकेशन का। अगर आपने ग्रेजुएशन किया, ग्रेजुएशन के बाद में बीएड या डीएलएड कर लिया है, उसके बाद में अगर आप एजुकेशन के साथ पीएचडी करना चाहते हैं, आप शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बदलाव लाना चाहते हैं, तो आप एमए इन एजुकेशन कर सकते हैं। और यदि आपने एमए इन एजुकेशन में एडमिशन ही ले लिया, सिर्फ आपका फर्स्ट सेमेस्टर ही हो, तब भी आप इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस बार इस एग्ज़ाम को देना इतना ज़रूरी क्यों माना जा रहा है, उसके विषय में भी आइए बात करते हैं। सबसे पहली बात होती है, क्या इसमें मैम नेगेटिव मार्किंग है? तो मैंने कहा अभी नहीं है। क्या मैम 2024 में हो जाएगी नेगेटिव मार्किंग? हमने कहा जी हाँ। लेकिन क्या मैम जून में हो जाएगी? तो बिल्कुल नहीं। ये मान के चलिए आप कि ये एग्ज़ाम साल में दो बार कंडक्ट कराया जाता है और अभी तक इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं थी, लेकिन इसका पासिंग रेशियो बढ़ जाने के कारण, जैसे पहले क्या होता था कि कम लोग पास होते थे, अब क्या है कि बहुत ज़्यादा लोग इस एग्ज़ाम को क्रैक कर रहे हैं। अगर ज़्यादा लोग एग्ज़ाम को क्रैक करेंगे और जॉब बच्चों की नहीं लगेगी तो बेरोजगारी की जो रेट होगी, जो दर होगी, वो बढ़ेगी। तो इस वजह से क्या है कि इसमें निगेटिव मार्किंग लाने का भी कुछ प्रावधान सोचा जा रहा है, अभी आया नहीं है। और आप ये मान करके चलिए कि जून तक नहीं आएगा, मतलब जो जून में एग्ज़ाम होता है ना, जून जुलाई में, उसमें नहीं आएगा। दिसंबर 2024 वाले एग्ज़ाम के लिए कुछ कहा नहीं जा सकता। एग्ज़ाम पैटर्न की बात यदि मैं करूं तो एग्ज़ाम पैटर्न आपका क्या है कि साल में आपका दो बार ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है। जैसे आप सीटेट देते हैं ना दो बार, जस्ट वैसे ही। जैसे आप क्या है कि किसी भी टीचिंग की जॉब के लिए आपके पास सीटेट होना चाहिए, वैसे ही पीएचडी करने के लिए आपके पास ugc net या jrf आपने क्लियर कर रखा हो।
नेट और जेआरएफ में क्या डिफरेंस होता है इसको भी अभी हम आपको बता रहे होंगे। सबसे बड़ी बात है कि क्या syllabus Change होगा, क्या 2020 से लागू होगा। उससे पहले हम आपको ये बता देना चाहेंगे कि रोज़ शाम सात बजे आपको अनअकैडमी पे हमारी क्लासेस मिलेंगी। अनअकैडमी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको बहुत अच्छी क्लासेस के माध्यम से हम हर एक चैप्टर वाइज पोल के माध्यम से क्वेश्चंस विद आंसर्स के माध्यम से आपको आपके ugc net की तैयारी करवा रहे होंगे। ugc net में आपके दो पेपर होते हैं, एक होता है पेपर वन, एक होता है आपका पेपर टू। पेपर वन एक आपका ऐसा पेपर होता है जो सभी बच्चों को देना होता है, चाहे वो मैथ से पीएचडी करना चाह रहा हो, चाहे वो साइंस से पीएचडी करना चाह रहा हो, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट से पीएचडी करना चाह रहा हो। और जो पेपर टू होता है वो उसके सब्जेक्ट ओरिएंटेड से रिलेटेड होता है। जैसे अगर आप एजुकेशन से पीएचडी करना चाह रहे हैं तो आपको पेपर टू एजुकेशन से रिलेटेड होगा, मैथ से करना चाह रहे हैं तो आपका मैथ से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो यानी कि शाम को सात बजे हमने इस चीज़ का लिंक, अपनी क्लास का लिंक इस अपने कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया है, साथ में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, साथ में PG Point Telegram channel पे आपको रोज लाइव क्लासेस का लिंक मिल जाया करेगा, तो आप उन क्लासेस से जुड़ना नहीं भूलिएगा, ठीक है। ओके, तो निगेटिव मार्किंग नहीं है, जून 2024 में भी नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? हमने कहा कोई भी नया नियम बनता है तो उसको इम्प्लीमेंट होने में, ठीक है, उसको पास होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। यानी कि अगर आपको पता है जो 2024 में भी इलेक्शन है, इलेक्शन के दौरान दो तीन महीने तो कुछ नहीं होना है, मार्च तक यदि समय ऐसा ही निकल गया तो एक दो महीने में इतनी जल्दी इम्प्लीमेंट नहीं होगा। जून 2024 में कुछ नहीं होने वाला, दिसंबर 2024 में संभावनाएं हैं। एग्जाम पैटर्न आपका साल में दो बार होता है। एनईपी के नाते ये देखा जा रहा है कि syllabus में थोड़ा सा क्या होगा, एक होता है दो शब्द यूज़ किए जाते हैं, एक होता है चेंज होना और एक होता है मॉडिफाई होना। तो यहाँ पर आपका syllabus सरकार बदलेगी नहीं, ठीक है, चेंज नहीं होगा। तो आप ये तो मत ही सोचो कि हाँ हम नहीं पढ़ेंगे। और इस बार आपका पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो पे, बच्चे पेपर जून में पास कर लेंगे ना उनके लिए ईजी होगा, क्योंकि दिसंबर में कुछ अगर पैटर्न मॉडिफाई होगा तो फिर तो आपका आइडिया कैसे लगेगा। तो syllabus में मॉडिफिकेशन हो सकता है। मॉडिफिकेशन भी कब होगा? जून में नहीं होगा इतनी जल्दी। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इतनी जल्दी कोई भी रूल इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता। अच्छा, चेंज तो होगा नहीं, मॉडिफिकेशन में ऐसा हो सकता है कि एक दो यूनिट हटा दी जाए, एक दो यूनिट नहीं जोड़ दी जाए, एक दो यूनिट्स में नए टॉपिक जोड़ दिए जाए, बस इतना सा चेंज। उसके बाद में क्या 2024 से लागू होगा? बिल्कुल लागू हो सकता है 2024 से, लेकिन कब? दिसंबर वाले एग्जाम में, जन जून में नहीं करेंगे, क्योंकि हम आपको बता रहे हैं ना इतना आसान नहीं है चीज़ों को बदलना और लागू करना। क्या बीएड और डीएलएड वाले भी दे सकते हैं ये पेपर? बिल्कुल दे सकते हैं, लेकिन तब दे सकते हैं जब आपने एमए इन एजुकेशन या एमएड में अपना इनरोलमेंट करा लिया हो, ठीक है। अच्छा, नेट और जेआरएफ में क्या डिफरेंस होता है? यदि आप अपने जो भी पेपर देने जा रहे हैं ugc net का, उसमें आपके टॉपर्स हैं आप और आपका बहुत अच्छा परसेंटाइल आता है, तो आप जे आर एफ में आपका नाम आ जाएगा। और जो बच्चे जे आर एफ हो जाते हैं उनको ही सरकार की तरफ से स्कॉलरशिप मिलती है पी एच डी करने के लिए, ठीक है। You net का पेपर अगर आपका क्लियर हो जाता है तो ये सर्टिफिकेट आपका लाइफ टाइम मान्य होता है। और यदि आपका मान लीजिए जे आर एफ नहीं होता है तो नेट भी लोगों का निकल जाता है, तब भी आप पी एच डी के लिए एलिजिबल होते हैं। अच्छा मैम, जैसे मान लीजिए आपका एक डाउट कि हम फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, ठीक, और हमने जे आर एफ का पेपर निकाल दिया, तो क्या हम फिर पी एच डी कैसे करेंगे जब हमारा अभी एम ए ही नहीं कंप्लीट हो पाया है? हम्म, तो आपके पास ये सर्टिफिकेट रहेगा दो साल तक वैलिड जे आर एफ का। आप आराम से दो साल में जैसे ही आपका एम ए इन एजुकेशन या जो भी आप कर रहे हैं वो कंप्लीट हो जाए, वैसे ही आप अपना एनरोल करा सकते हैं पी एच डी के लिए, ठीक है। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। मेन चीज़ है आपकी क्लासेस मेरे द्वारा शुरू हो रही हैं आपके अपने अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे, तो वहाँ पर आना नहीं भूलिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट पे मिल जाएगा। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। ugc net से संबंधित सभी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा। धन्यवाद।